हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज जो मैं आपके साथ डिस्कशन करने वाला हूं वो इस पैटर्न के बारे में डिस्कशन करने वाला हूं। ये आपको देख के पता लग गया होगा कि कौन सा पैटर्न है, लेकिन मैं फिर भी बता दूं, आपने ज्यादातर पैटर्न इस तरीके से देखा होगा। इसे हम क्या कहते हैं, flag and pole pattern. लेकिन ये आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है, तो इसे हम क्या कहेंगे, inverted flag and pole pattern. यहाँ पे हमें बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलती है मार्केट में, यहाँ पे हमें सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिलती है मार्केट में। इसलिए हम क्या-क्या सीखने वाले हैं। पहली चीज जो हम सीखेंगे, इसमें एंट्री कैसे लेनी है। दूसरी चीज हम सीखेंगे हमारा टारगेट क्या होना चाहिए। तीसरी चीज हम सीखेंगे स्टॉप लॉस कहाँ पे लगाना है। इन तीनों चीजों का डिस्कशन यहाँ पे होने वाला है। आपको ये पैटर्न्स मंथ में दिखाई दे सकते हैं या फिर वीक में दिखाई दे सकते हैं, या फिर मतलब कहने का पर्पज ये है कि आपको ये ज्यादातर दिखाई दे जाते हैं, तो आपकी एक Extra income का सोर्स बन जाता है कि इसके बेस पे आप मार्केट में पोजीशन ले सकते हैं। तो इसलिए आपको प्रॉपर एंट्री का समझना है, एंट्री कहाँ पे लेनी है हमें, टारगेट कितना होना चाहिए वो समझना है, स्टॉप लॉस कहाँ पे लगाना है वो समझना है। ये पैटर्न हमें कहाँ पे दिखाई दिया था, ये बैंक निफ्टी में आपको पैटर्न दिखाई दिया था। तो यहाँ पे हम सारी चीजों को डिटेल में समझने वाले हैं, लेकिन सारी चीजें समझाने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है, ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है। ये जस्ट educational पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। तो सबसे पहले तो हम इस पैटर्न को समझने की कोशिश करते हैं। ये आपको क्या दिखाई देगा, मार्केट ऊपर से नीचे गिरता हुआ दिखाई देगा, पहली सिचुएशन। अब ये फॉर्मेशन किस चीज का हो रहा है, ये पोल बनने की एक तैयारी हो रही है। फिर मार्केट एक पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट लेगा, इसे आप सपोर्ट वन कह सकते हैं। फिर यहां से मार्केट ऊपर जाएगा, फिर एक पर्टिकुलर लेवल पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा, इसे आप रेजिस्टेंस वन कह सकते हैं। फिर मार्केट वापस नीचे आएगा, फिर किसी लेवल पे सपोर्ट लेगा, इसे आप सपोर्ट टू कह सकते हैं। फिर मार्केट ऊपर जाएगा, फिर पर्टिकुलर लेवल पे रेजिस्टेंस लेगा, इसे आप रेजिस्टेंस टू कह सकते हैं। अब इसमें एक से ज्यादा मतलब काफी ज्यादा रेजिस्टेंस भी बन सकते हैं, सपोर्ट भी बन सकते हैं, लेकिन मिनिमम रिक्वायरमेंट होती है कि कम से कम आपके पास दो सपोर्ट होने चाहिए और दो रेजिस्टेंस होने चाहिए। ये मिनिमम रिक्वायरमेंट रहेगी। फिर आप रेजिस्टेंस वन और रेजिस्टेंस टू को मिलाएंगे, आगे बढ़ा देंगे, सपोर्ट वन और सपोर्ट टू को मिलाएंगे, आगे बढ़ा देंगे। तो इस तरीके से आपका फॉर्मेशन हो जाएगा। और ये कितना भी हो सकता है, मतलब दो से ज्यादा होनी चाहिए, कम से कम तो दो होने चाहिए, दो से ज्यादा जितने भी है उतना अच्छा है। तो ये आपको पता लग गया, आप पहचान सकते हैं कि मार्केट में आपको या किसी भी सिचुएशन पे, चाहे वो निफ्टी फिफ्टी हो या बैंक निफ्टी हो या किसी भी तरह का स्टॉक हो, आप इसे कहीं पे भी अप्लाई कर सकते हैं। सिर्फ लॉजिक को समझो, थ्योरी को समझो, प्रैक्टिकली आप इसे कहीं पे भी अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमें ये तो पता चल गया कि हमारा flag and pole pattern बन रहा है, लेकिन यहाँ पे हमें सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी। उस सिचुएशन पे अब हम समझते हैं दूसरी चीज। हम यहाँ पे तीन चीजें डिस्कस करेंगे। पहली चीज एंट्री कहाँ पे लेनी है, दूसरी चीज स्टॉप लॉस कहाँ पे लगाना है, तीसरी चीज हमारा टारगेट क्या होना चाहिए। तो ये चीज तो आपको यहाँ पे बन गई। पहले हम थ्योरी में बात करेंगे, फिर मैं आपको प्रैक्टिकली यहाँ पे एंट्री कहाँ पे बन रही थी, स्टॉप लॉस कहाँ पे लगाना था, टारगेट क्या होना चाहिए था, सारी चीजों को हम यहाँ पे डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं। तो पहले हम एंट्री को समझते हैं। तो आपको क्या करना है, जैसे ये सपोर्ट लाइन आपकी बनी हुई है, इसे आप एक तरीके से सपोर्ट लाइन भी कह सकते हैं, इसे आप एक तरीके से रेजिस्टेंस लाइन भी कह सकते हैं, क्योंकि ऊपर रेजिस्टेंस से मिलकर बनी हुई है वो रेजिस्टेंस, क्योंकि मार्केट को वो रजिस्ट कर रही है, ऊपर नहीं जाने दे रही। नीचे आप इसे सपोर्ट लाइन कह सकते हैं क्योंकि ये मार्केट को सपोर्ट कर रही है, मार्केट बार बार इस पे सपोर्ट लेके बाउंस हो रहा है। दूसरी चीज यहाँ पे जो डिस्कस करने वाली है, जो ये रेजिस्टेंस लाइन है और ये जो सपोर्ट लाइन है, अगर ये आपको पैरेलल मिल जाए तो बहुत ही अच्छी बात है। कोशिश ये करनी है कि लगभग लगभग आपको पैरेलल दिखाई दे तो वो पैटर्न का बहुत अच्छा फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे जैसे ही आपको जो नीचे सपोर्ट लाइन आपको दिखाई दे रही है, इसका ब्रेकडाउन मिलेगा, तो हमें एंट्री के लिए तैयार हो जाना है और उससे नेक्स्ट वाली कैंडल पे हम एंट्री ले लेंगे। एंट्री कैंडल क्या होगी, नेक्स्ट वाली कैंडल होगी हमारी एंट्री। तो हमें एंट्री का पता चल गया। स्टॉप लॉस कहां लगाना है, जिस भी कैंडल ने इस सपोर्ट लाइन का ब्रेकडाउन दिया है उसके हाई के ऊपर हम अपना स्टॉप लॉस लगा देंगे। फिर से ये दोनों पॉइंट काफी समझने लायक है क्योंकि काफी लोग यहीं पे कंफ्यूज होते हैं। कुछ लोग इसी के ऊपर स्टॉप लॉस लगा देते हैं अगली कैंडल पे जिसपे उन्होंने एंट्री ली है, कुछ लोग यहीं पे ही एंट्री ले लेते हैं। इसलिए प्रॉपर समझो मैं क्या समझाना चाह रहा हूं। मान लो ये सपोर्ट लाइन है, जिस कैंडल ने इसका ब्रेकडाउन दिया उस पे एंट्री नहीं लेनी है, उससे अगले वाली कैंडल पे आप लेंगे अपनी एंट्री। क्लियर है यहां तक? स्टॉप लॉस कहां लगाना है, जिस कैंडल पे एंट्री ली है उस कैंडल पे स्टॉप लॉस नहीं लगाना है। जिस कैंडल ने ब्रेकडाउन दिया था, किसका ब्रेकडाउन दिया था, सपोर्ट लाइन का ब्रेकडाउन दिया था, उसके हाई के ऊपर आप अपना स्टॉप लॉस लगाएंगे। तो हमारी यहाँ पे दो चीजें क्लियर होगी, हमें एंट्री का पता चल गया, स्टॉप लॉस कहां लगाना है वो भी पता चल गया। अब समझते हैं हमारा टारगेट क्या होना चाहिए। टारगेट आपका इसमें रहेगा जो ये आपकी पोल जो बन रहा है, ऊपर से जहां से पोल बनना शुरू हुआ था, जहां पे खत्म हुआ था, यहां तक जितने भी पॉइंट हैं इतना ही बड़ा नीचे आपका इस सपोर्ट लाइन से टारगेट हो जाएगा। तो हमें यहाँ पे टारगेट का भी पता चल गया, तीनों चीजों का पता चल गया। अब मैं आपको यहाँ पे प्रैक्टिकली दिखाता हूँ कि यहाँ पे आपकी एंट्री किस तरीके से बन रही थी। मैं आपके साथ डिस्कस क्यों कर रहा हूं, जिससे कि फ्यूचर में आपको ये दिखाई दे तो आप इजीली एंट्री बना पाए, प्रॉपर स्टॉप लॉस लगा पाए और अपने टारगेट को अचीव कर पाए। तो यहां से आपको एक मार्केट गिरता हुआ दिखाई दिया, क्लियर है। यहाँ पे मार्केट ने सपोर्ट लिया, हमारे पास सपोर्ट बना गया, फिर मार्केट ऊपर गया, हमारे पास रेजिस्टेंस बना गया, फिर मार्केट वापस आया, हमारे पास सपोर्ट टू आ गया, फिर मार्केट ऊपर गया, हमारे पास रेजिस्टेंस टू आ गया।
कम से कम हमारी रिक्वायरमेंट फुलफिल हो चुकी है। दो हमें रेजिस्टेंस चाहिए, दो सपोर्ट चाहिए, लेकिन यहाँ पे ज्यादा बन रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, यानी कि हमारा कंफर्मेशन और ज्यादा यहाँ पे हो जाएगा। तो इनसे मिलते हुए रेजिस्टेंस वन और रेजिस्टेंस टू से मिलते हुए हम एक लाइन ड्रॉ कर देंगे, इसे क्या बोलेंगे? रेजिस्टेंस लाइन। सपोर्ट वन और सपोर्ट टू से मिलते हुए एक लाइन ड्रॉ कर देंगे, इसे क्या बोलेंगे? इसे बोलेंगे सपोर्ट लाइन। अब हमें इंतजार करना है जो ये सपोर्ट लाइन है इसका हमें ब्रेकडाउन मिल जाए। तो आप यहाँ पे देखेंगे इस वाली कैंडल ने इसका ब्रेकडाउन दे दिया, लेकिन हमें यहाँ पे एंट्री नहीं लेनी है, हमें अगली कैंडल पे एंट्री लेनी है। पहली चीज हम सीखेंगे एंट्री, दूसरी सीखेंगे स्टॉप लॉस कहाँ लगाना है, तीसरी सीखेंगे टारगेट क्या होना चाहिए। तो एंट्री हमें किस कैंडल पे लेनी है? अगले वाली कैंडल पे एंट्री लेनी है। स्टॉप लॉस कहाँ लगाना है? जिस कैंडल पे एंट्री ली है उस पे हम स्टॉप लॉस नहीं लगाएंगे। जिस कैंडल ने ब्रेकडाउन दिया है, इस वाली कैंडल ने किसका ब्रेकडाउन दिया है? सपोर्ट लाइन का ब्रेकडाउन दिया है, इसके हाई के ऊपर हम अपना स्टॉप लॉस लगा देंगे। और टारगेट हमारा क्या रहेगा? यहां से यहां तक पोल की जितनी भी लेंथ है या जितने भी पॉइंट आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, यहाँ से आप एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लेंगे और यहाँ से आप एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लेंगे और यहाँ से डिफरेंस निकाल लेंगे कितना डिफरेंस है, और जो ये हमारी सपोर्ट लाइन है उससे नीचे आपका ये टारगेट अचीव हो जाएगा। तो आपको सीधा सीधा आपका ये टारगेट अचीव होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो देखो कितना आसान है, सिंपल तरीका है। इससे आप मतलब जब भी ये आपको इस तरह के पैटर्न दिखाई देते हैं, मैं आपके साथ डिस्कस कर देता हूं, जिससे कि आप मार्केट में इन्हें सीख पाए, इन्हें समझ पाए, इन्हें देख पाए और अपनी कुछ Extra income भी बना पाए। लेकिन जैसे कि आप जानते हैं हंड्रेड परसेंट परफेक्ट इस मार्केट में कुछ भी नहीं होता। कभी-कभी ये पैटर्न आपको फेल होते हुए भी दिखाई देते हैं, इसलिए हम स्टॉप लॉस लगाते हैं, क्योंकि बाई चांस मार्केट चलो यहां से नीचे नहीं जाता, वापस चला जाता तो हमारा एसएल हिट हो जाता, हमारा कैपिटल सुरक्षित रहता। क्लियर है यहां तक चीजें क्लियर है, कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अगर आपको ये पसंद आया है इसे लाइक कीजिएगा। इसी तरह की और अगर आप इंटरेस्टिंग चीजें देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताइएगा कि जब भी कोई भी पैटर्न दिखाई दे आप, मैं आपके साथ डिस्कस करूं तो वो चीज आपको कमेंट करनी है। नए हो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लेना, जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। ठीक है दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.